So hello guys, welcome to our channel official Nomaan. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपने meesho app से कोई सामान मंगवाया है और अगर आपको वो पसंद नहीं आता है या फिर साइज़ वगैरह में कोई दिक्कत होती है या फिर आइटम डैमेज वगैरह निकलता है या फिर उसकी अगर एसेसरीज सारी नहीं होती हैं और अगर आप उसको रिटर्न करना चाहें या फिर एक्सचेंज करना चाहें तो वो आप कैसे कर सकते हैं, प्रोडक्ट को रिटर्न करके आप अपना पैसा वापसी कैसे ले सकते हैं, सारी जानकारी आज इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना, बिल्कुल भी इस वीडियो को स्किप मत करना। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर हमें अपने meesho app को यहाँ पर ओपन कर लेना है। Meesho को ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे Meesho एप्लीकेशन में यहाँ पर शो होने लगेगा। अभी गाइस यहाँ पर अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आपने meesho app से कोई सामान मंगाया है और अगर आपको वो पसंद नहीं आता है तो आप उसको कैसे वापस कर सकते हैं, कैसे रिटर्न कर सकते हैं, या फिर आप एक्सचेंज कैसे कर सकते हैं, या फिर आप अपना प्रोडक्ट रिटर्न करके उसका पैसा वापस कैसे ले सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की साइड हमें काफ़ी सारे ऑप्शन शो होने लगेंगे, होम, कैटेगरीज, ऑर्डर्स, कम्युनिटी और अकाउंट। तो हमें यहाँ पर सिंपली बीच में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑर्डर्स का, तो हमें ऑर्डर्स पर क्लिक कर देना है। ऑर्डर्स पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देखिए मैंने meesho app से शूज ऑर्डर करे थे, तो अब यहाँ पर मैं इसको रिटर्न करना चाहता हूँ। ये 8 मई 2022 को मेरे घर पर डिलीवर हो गए थे। तो इसको रिटर्न करने के लिए हमें सिंपली अपने प्रोडक्ट पर इस तरह से क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर की साइड पेमेंट मोड भी आ जाएगा। मैंने कैश ऑन डिलीवरी करी थी तो वो यहाँ पर लिख कर आ चुका है और इस आइटम का, इस प्रोडक्ट का प्राइस भी यहाँ पर आ चुका है छः सौ तीन रुपये का मैंने ये परचेस किया था शूज़। अब यहाँ पर इसको रिटर्न करने के लिए यहाँ पर देखिए पहले मैंने इसका ऑर्डर प्लेस किया, उसके बाद ये शिप हुआ, उसके बाद मेरे घर पर ये डिलीवर हो गया ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर आठ मई दो हज़ार बाईस को। अभी यहाँ पर ऊपर की साइड अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमें दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, रिटर्न, एक्सचेंज ऑर्डर और दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर डाउनलोड इनवॉइस का। तो अगर आप इसकी इनवॉइस को डाउनलोड करना चाहें तो आप दूसरे ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और अगर आप अपने प्रोडक्ट को रिटर्न करना चाहें तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। मैं रिटर्न करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है please select reason for return exchange. आप क्यों रिटर्न करना चाहते हैं या फिर आप एक्सचेंज क्यों करना चाहते हैं, आपको यहाँ पर रीजन देना होगा, वजह आपको यहाँ पर देनी होगी। पहला ऑप्शन है यहाँ पर don't need the product anymore, हमें इस प्रोडक्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरा यहाँ पर इसकी जो क्वालिटी है उसमें यहाँ पर कोई इशू है। तीसरा यहाँ पर साइज़ यहाँ पर सही नहीं आ रहा है या फिर हमारे लेग में यहाँ पर फिट नहीं हो रहा है, या फिर जो आइटम है वो डैमेज है, स्टेन लगा हुआ है, या फिर यहाँ पर क्वांटिटी इसकी एसेसरी मिसिंग हो रही है, या फिर अगर आपने कोई और प्रोडक्ट मंगाया था और अगर कुछ और आ गया है जैसे कलर में, साइज में, तो उस रीज़न की वजह से भी आप इसको एक्सचेंज कर सकते हैं। मुझे यहाँ पर इसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको रिटर्न करना चाहता हूँ। यहाँ पर मैंने इस तरह से क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पर एक और यहाँ पर ये रीज़न पूछ रहे हैं तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ चेंज माई माइंड, मतलब मेरा जो माइंड है वो चेंज हो चुका है। यहाँ पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद गाइस यहाँ पर लिखा हुआ है what do you want to do, आप रिटर्न करना चाहते हैं या फिर एक्सचेंज करना चाहते हैं। मैं रिटर्न करना चाहता हूँ, वापस करना चाहता हूँ और पैसा मैं वापसी लेना चाहता हूँ अपना छः सौ रुपये का जो अमाउंट है, तो मैं सिंपली रिटर्न पर इस तरह से क्लिक कर लूंगा। ये क्लिकड है यहाँ पर। अगर आप एक्सचेंज करना चाहें तो इस तरह से आप एक्सचेंज भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है प्लीज ऐड इमेजेस। तो गाइस यहाँ पर जो मेरे शूज़ की इमेज थी वो यहाँ पर हमें सिंपली अपलोड कर देनी है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। अब दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप गैलरी से लेना चाहें तो गैलरी पर क्लिक कीजिए, अगर आप कैमरा, अगर आप डायरेक्ट फ़ोटो खींचना चाहें तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपने प्रोडक्ट की इमेज कुछ इस तरह से मैंने क्लिक की है, जो कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। तो इस तरह से मैंने अपने शूज़ की इमेजेस को क्लिक करा है, जो कि मैं रिटर्न करना चाहता हूँ। अब यहाँ पर हमें सिंपली ऐड इमेजेस पर क्लिक कर देना है और मैं गैलरी से इसको अपलोड कर देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपने प्रोडक्ट की दो इमेजेस को यहाँ पर मैंने अपलोड कर दिया है। अब नीचे की साइड लिखा हुआ है पिकअप एड्रेस। यहाँ पर जो आपका डिलीवरी का एड्रेस होता है वही यहाँ पर आ जाता है। अगर आप पिकअप करवाने के लिए, आइटम को रिटर्न करवाने के लिए कोई और अगर आप एड्रेस देना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर चेंज ऑप्शन पर क्लिक करके नए एड्रेस को भी आप फिल कर सकते हो। मेरा यही एड्रेस है सेम, तो मैं यहाँ पर सबमिट कर दूंगा। सबमिट करने के बाद लिखा हुआ है सबमिटिंग योर रिक्वेस्ट। उसके बाद गाइज यहाँ पर जो मेरी रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर सबमिट हो रही है। हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। अब गाइज यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं ऊपर की साइड यहाँ पर टिक लग चुका है और यहाँ पर लिखा हुआ है your return request has been approved. अब गाइज यहाँ पर ये जो हमारी रिटर्न की रिक्वेस्ट है वो अप्रूव हो चुकी है। अब गाइज meesho की तरफ से डिलीवरी बॉय हमारे घर पर आएगा और हमारा प्रोडक्ट लेकर चला जाएगा। और अगर आपने कैश ऑन डिलीवरी कर रखी होगी तो वो कैश में आपको पैसा नहीं देगा। meesho app में आपको अकाउंट फिल करना होता है, अकाउंट डिटेल डालनी पड़ती है। उस बैंक अकाउंट में जो आपका प्रोडक्ट का अमाउंट है वो ट्रांसफर कर दिया जाता है चौबीस से अड़तालीस घंटों के अंदर। अगर आपको अपने meesho app में अकाउंट डिटेल्स को फिल करना नहीं आता है तो इस टॉपिक पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा। अब गाइज अगर आप अपनी रिटर्न की रिक्वेस्ट को अगर आप कैंसिल करना चाहें तो आप नीचे की साइड कैंसिल रिफंड ऑप्शन पर क्लिक करके आप रिटर्न को कैंसिल भी कर सकते हैं। उसके बाद कोई भी बंदा नहीं आएगा meesho की तरफ से और आपका आइटम आपके पास ही रहेगा। अगर गाइज आपका मन बदल जाता है, जो प्रोडक्ट आप रिटर्न कर रहे थे अगर आप वो रिटर्न नहीं करना चाहते हैं तो आप कैंसिल रिफंड पर क्लिक कर सकते हो। तो बस गाइज यही थी आज की वीडियो। इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से अगर आपने meesho से कोई प्रोडक्ट अगर आपने मंगाया है और अगर आप उसको रिटर्न करके पैसा वापसी लेना चाहते हैं या फिर आप उसको एक्सचेंज करवाना चाहते हैं तो आप मेरे बताए हुए इस तरीके से आप कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करना, शेयर करना इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक कर लेना। Thank you.